नमस्कार किसान भाइयों, बहुत बहुत स्वागत है आज के एक और नए इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टमाटर की नर्सरी हम खुले आसमान के नीचे कैसे देते हैं, सादा और सिंपल तरीके से अपने बाड़ी में दोस्तों सिंपल तरीके से कैसे नर्सरी देते हैं टमाटर का। तो आज का ये वीडियो दोस्तों टमाटर की नर्सरी पर है और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो है, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव भी है। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक वॉच करना है। आ, इसमें हम आपको बताएंगे कि मैंने कौन सा सीड्स का सिलेक्शन किया है, जो टमाटर के कौन सा सीड्स का सिलेक्शन मैंने किया है आ, और उसी सीड्स का सिलेक्शन मैंने क्यों किया है और जगह कैसा जगह लेना है टमाटर की नर्सरी के लिए। तो आप लोगों को बताएंगे दोस्तों सब चीज़ को। आ, बहुत ही बेसिक बेसिक बात है। आ, आप लोगों को हमारा नर्सरी भी दिखाएंगे कैसा है, आ, कितने दिन का हो गया है नर्सरी का जो थरहा है, सारा कुछ देखने को मिलेगा दोस्तों। तो इस तरह से छोटा सा बाड़ी है दोस्तों जहाँ पर हम टमाटर की नर्सरी दिए हैं। आप लोग देख रहे हो इधर इस साइड भाजी वगैरह जो हरा भरा दिखाई दे रहा है। और ये है दोस्तों जगह जहाँ पर हमने नर्सरी दिया है टमाटर का। तो चलिए मैं दिखाता हूँ बैक कैमरे से। देखिए दोस्तों, सितंबर अक्टूबर का जो महीना होता है, जो टाइमिंग होता है, वो बहुत ही अनुकूल होता है दोस्तों सीड्स का जर्मिनेशन के लिए। इस समय जो तापमान होता है दोस्तों, वातावरण में जो टेम्परेचर होता है वो बीजों के जर्मिनेशन के लिए काफ़ी अनुकूल होता है। इसलिए किसान भाई जो भी नर्सरी तैयार करना चाहता है वो सितंबर के स्टार्ट में ही नर्सरी तैयार कर ले ताकि इनको जल्दी से जर्मिनेट हो जाए। क्योंकि दोस्तों देखिए टाइमिंग जैसा जैसा ढलता जाता है, सितंबर से अक्टूबर और अक्टूबर से नवंबर में ऐसे अगर टाइम आता जाता है तो दोस्तों आ, मौसम में ठंडी आने लगती है और ज़्यादा ठंडी होने लगती है, जिसके वजह से सीड्स का जर्मिनेशन जल्दी नहीं हो पाता। इसलिए दोस्तों आपको सितंबर के स्टार्टिंग सप्ताह में ही नर्सरी, कोई भी नर्सरी आप दे रहे हो उसको दे देना चाहिए। सितंबर में थोड़ा वातावरण में गर्मी होता है, गर्म होता है वातावरण, इसलिए दोस्तों यहाँ पर सीड्स का जर्मिनेशन बहुत बढ़िया तरीके से हो जाता है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर हम आप लोगों को दिखा रहे हैं आ, सात से आठ दिन में जो टमाटर का सीड्स है इस तरह से छोटा छोटा जो सीड्स है वो जर्मिनेट होकर के छोटा छोटा प्लांट बन चुका है। इस तरह से टमाटर का नर्सरी यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख रहे हो। और ये जो जगह है इसको दोस्तों हम इस तरह से आ, कपड़ा से ढकते हैं ज़्यादा। देखिए यहाँ पर अभी हम बात करते हैं तो कभी-कभी हमारा जो बारिश भी होने लगती है तो वो तेज़ बारिश की बूंदों से बचाने के लिए यहाँ से इस तरह से कपड़ा ढकते हैं दोस्तों। और इस तरह से आ, आ, स्टेट लकड़ी रखते हैं आ, ताकि अपने जो सीड्स को अगर जैसे हमारा थरहा होता है उसको ढकने के लिए काम आए और उसको ढकने में ये सहारा प्रदान करता है कपड़ा वगैरह।
तो ये है दोस्तों। अब इसकी सीड्स की अपन बात करते हैं, जो मोस्ट हाइब्रिड वैरायटी। तो ये है दोस्तों, देख रहे हो आप लोग, दो पैकेट मैंने लाया था सेमिनीज़ का अभिलाष जो टमाटो है, ये हमारे साइड बहुत ही ज़्यादा अनुकूल होता है और बहुत ही ज़्यादा फल फूल बहुत बढ़िया तरीके से देता है, इसलिए मैंने सेमिनीज़ का अभिलाष टोमेटो सेलेक्ट किया है अपने इस साइड लगाने के लिए। और इस तरह से आप देख रहे हो टोमेटो की नर्सरी हम लोगों ने तैयार अभी दिए हैं और देखते हैं कितना दिनों में बहुत बढ़िया तरीक़ा से आ, होता है, रेडी होता है। जब हम इसको प्लांटेशन के लिए रेडी होएगा तो उसके लिए भी वीडियो आपको बना के बताएंगे कि कितने दिनों में तैयार होता है। जैसे कि अपन सितंबर में नर्सरी देते हैं, सितंबर के फर्स्ट वीक में ही अपन नर्सरी देते हैं, तो कितना बढ़िया तरीके से ग्रो करता है और कम टाइमिंग में ही बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो कर लेने के बाद प्लांटेशन के लिए रेडी हो जाता है। तो इस तरह से मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कौन-कौन सा जो सीड्स है इसका नर्सरी हमने अभी दिए हैं। तो चलिए इस तरह से हम जो चीज़ें बनाए हैं तेज़ बारिश वगैरह से बचाने के लिए, नर्सरी को तेज़ बारिश की बूंदों से बचाने के लिए ये कुछ इस प्रकार सा जो हमने जुगाड़ बनाए हैं, तो आप लोगों को दिखा रहे हैं। ये इस तरह से आप देख रहे हो, इस तरह से आप देख रहे हो दोस्तों, जहाँ पर जो अगर मौसम में बारिश दिखने लगती है, मौसम में बारिश की संभावना दिखती है, तो हम इस कपड़ा को बहुत बढ़िया तरीक़े से ऐसे ढक देते हैं, जिससे तेज़ बूंद की जो रफ्तार होती है वो धीमा हो जाती है और फिर हमारा जो नर्सरी है वो भी सुरक्षित रहता है। और इधर अपन गोभी की नर्सरी दिए हैं दोस्तों, फूल गोभी की। तो ये फूल गोभी की जो नर्सरी है ये भी बहुत बढ़िया तरीक़े से कुछ इस तरह से है दोस्तों, आप देख रहे हो ये साथ में ही हमने इनको नर्सरी दिए हैं।
ये है दोस्तों राजकुमार सीड्स, आप देख रहे हो ये गोभी की नर्सरी है राजकुमार सीड्स करके। तो इस तरह से है, बहुत ही छोटा छोटा है।
देखिए किसान भाइयों, जो सेमिनीज़ का कंपनी की जो ये वैरायटी है, मैंने इसी वैरायटी का को क्यों सेलेक्ट किया है, इसका मेन कारण क्या है। देखिए दोस्तों, जैसे कि आ, कोई जो सीड्स होता है वो उस जगह के लिए बहुत ही अनुकूल होता है, इसलिए दोस्तों जैसे कि आप जो भी सीड्स लेते हैं वो आपके एरिया के वातावरण के अनुकूल होता है और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों उत्पादन देता है, ज़्यादा से ज़्यादा फल फूल उसमें लगता है। आ, तो यही एक कारण है दोस्तों। देखिए ये जो सेमिनीज़ की अभिलाष की जो वैरायटी है वो हमारे इधर इलाके में, हाँ हमारे छत्तीसगढ़ इलाके में काफ़ी बेहतरीन तरीक़े से ग्रो करता है और काफ़ी बेहतरीन तरीक़े से उत्पादन देता है। हमारे इधर के किसान भाई ज़्यादातर सेमिनीज़ कंपनी का जो टमाटर है, अभिलाष है, इसी को सेलेक्ट करते हैं, इसलिए मैंने भी इसका सिलेक्शन किया है। अब देखिए अभिलाष की जो वैरायटी
की अपन एक पैकेट की रेट की बात करते हैं तो ये कुछ इस प्रकार से इसमें रेट दिया गया है। आप देख रहे हो सात सौ पचास रुपये इसमें रेट दिया गया है, लेकिन ये रेट दोस्तों आ, कुछ कम में पड़ता है हमको। जैसे कि एक पैकेट अपन लाते हैं तो ये हमको चार सौ साठ रुपये में मिलता है। लेकिन दोस्तों मैंने दो पैकेट लिया था, आप देख रहे हो ये अभिलाष का दो पैकेट मैंने लाया था दोस्तों, तो ये मेरे को पड़ा नौ सौ बीस रुपये का लगभग, ये नौ सौ बीस रुपये में मुझे दो पैकेट मिला। तो इस तरह से दोस्तों हमारा टमाटर की नर्सरी हम दिए हैं। अब कैसा है नर्सरी आप लोग कमेंट कीजिएगा।
देखिए दोस्तों, हम आप लोगों को तीन ऐसा वैरायटी बताएंगे जो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हिंदुस्तान में फेमस है, भारत में फेमस है और काफ़ी ज़्यादा किसान भाई इस तीन वैरायटी को लगाते हैं और काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, उनको काफ़ी अच्छा लगता है। आ, सबसे पहला दोस्तों हम बात करते हैं सेमिनिज कंपनी का अभिलाष टमाटर। देखिए दोस्तों, सेमिनिज कंपनी की अभिलाष टमाटर ये काफ़ी बेहतरीन टमाटर होता है। इसका फल देसी के आकार का होता है। फल का जो साइज होता है दोस्तों गोलाकार होता है और दोस्तों एक फल का वजन नब्बे से सौ ग्राम का होता है। स्टार्टिंग में जब फल शुरू शुरू लगता है तो फिर दोस्तों इसका आकार जब एंडिंग सीजन आता है, लास्ट सीजन आता है, तो दोस्तों जैसे कि हमारा पौधा अब लास्ट हो रहा है तो इस सीजन में दोस्तों इसका फल का साइज थोड़ा छोटा हो जाता है। अब दोस्तों अपन दूसरा जो वैरायटी है इसके बारे में बात करते हैं। यह है दोस्तों सिजेंटा कंपनी की साहू बत्तीस इक्यावन। साहू बत्तीस इक्यावन की खेती किसान भाई बहुत बेहतरीन तरीके से करते हैं और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसको पसंद करते हैं। तो साहो बत्तीस इक्यावन की भी नर्सरी आप इस समय पर डाल दीजिए, सितंबर अक्टूबर के बीच में, सितंबर में ही डाल दीजिए नर्सरी। सितंबर का महीना काफ़ी बेहतरीन होता है, इसलिए सितंबर में ही नर्सरी आप डाल दीजिए। तो दोस्तों ये तो हो गया अपना साहू बत्तीस इक्यावन जो सिजेंटा कंपनी ने लॉन्च किया है। इसको वायरस होता है, इसके प्रति काफ़ी ज़्यादा रोग प्रतिरोधक क्षमता वाला होता है। और दोस्तों जो लंबे समय तक टिका हुआ होता है, जो लंबे समय तक टिकाऊ होता है, इसका फल जो है ठोस होता है दोस्तों, ऊपरी परत का जो छिलका होता है थोड़ा मोटा होता है, इसलिए दोस्तों इसको परिवहन करने में अगर आप पिकअप में कैरेट में भर के, पिकअप में भर के दूर मार्केट लेके जाते हैं तो दोस्तों ये जल्दी से फटता नहीं है, काफ़ी दूर मार्केट जा सकता है बहुत सुरक्षित रूप से दोस्तों। इसलिए काफ़ी ज़्यादा मात्रा में किसान भाई इसको पसंद करते हैं। और दोस्तों काफ़ी स्वाद में हल्का खट्टापन होता है और काफ़ी बेहतरीन होता है। इस टमाटर की खेती किसान भाई बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। देखिए दोस्तों ये जो टमाटर है अपना इस इसकी फल की अगर अपन साइज़ की बात करते हैं तो हल्का सा चपटा होता है और देसी के आकार का होता है, काफ़ी बेहतरीन होता है दोस्तों। और एक फल का जो वज़न होता है वो नब्बे से सौ ग्राम का फल का वज़न होता है। जैसे दोस्तों इसका भी एंडिंग सीजन आता है, लास्ट सीजन आता है, जैसे अब मान लीजिए कि यह पौधा ख़त्म होने वाला है और पौधा से अब ये जो लास्ट आ चुका है, इसका लाइफ लास्ट आ चुका है, तो इस समय पर दोस्तों इसका भी फल का साइज है छोटा हो जाता है। तीसरा नंबर पे दोस्तों हमारा मोस्ट वेराइटी आता है, वो है दोस्तों अर्का रक्षक। अर्का रक्षक काफ़ी बेहतरीन टमाटर है। ये जो टमाटर है इसकी मेन खासियत ये होती है दोस्तों कि ये जो टमाटर है, फलों से लदा हुआ होता है इसका पौधा और बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इसमें प्रोडक्शन होता है, इसलिए किसान भाई अर्का रक्षक की भी खेती करते हैं। ये जो तीन वैरायटी हम लोगों ने बताया दोस्तों आपको, ये बहुत बेहतरीन है। अक्टूबर-नवंबर के महीना में काफ़ी बढ़िया तरीके से ग्रो करता है दोस्तों।